हेलो सो टेकने रूसमा प्लों का स्वागत है और आज की रेक्टनूश शुरू करते हैं उससे पहले कुछ ने कहूंगा आज भी बहुत ही घरमा गरम टेकनूश लेकर आगया हो वीडियो पसंद आईगी तो लाइक कर देना और फटाफट से आज की रेक्टनूश शुरू करत यहां पर अपनी एक नई सर्विस को फाइनली जो वह शुरू कर दिया है इंडिया के इंदर और वो है यहां पर विंग्स और यह क्या करेगा कि आप लोगों को यहां पर जरूरी नहीं कि आपके फोन में नेटवर्क हो जैसी की 3G या 4G आप डायरेक्ली यहां पर वाइफ 99 रुपीज यानि की 1100 रुप्य आपको चार्ज करेगे अब यह बहुत ही अच्छी सर्विस है जो इंटेनेट के इनेक्टिविटी से आप यहां पर इंडिया में कहीं पर भी जो कॉल कर सकते हैं अगर कहीं पर आपका नेटवर्क वीक होता है तो यह आपको बहुत लाँच होने वाला है अभी यहां पर उसकी कुछ स्प्रेसिफिकेशन डिटेस जो वो सामने निकल कर आ चुकी है जी हां ऐसा बता है दर है कि इसमें आपको स्नाप्रेकन 675 वाला प्रोसेसर मिलेगा जो अभी तक कोई भी ऐसा फोन इंडिया में लाँच नहीं है जो देखके तो विससे बहुत ही कमाल का लग रहा है डिजाइन वगरा भी देखेंगे कुछ इसी लीक हुई है कुछ इस तरह कि आपको मिलेगा आप क्या खास वीवो वी 15 प्रो लाएगा क्या प्राइस होगी अन्बॉक्शिंग तो आपको मिल ही जाएगी बहुत ही जल्दी 20 फरवरी को तो अब हुआवे की तरफ से बहुत इंट्रेस्टिंग ख़बर आ रही है और ऐसा यहाँ पर बताया जारे कि MWC 2019 में हुआवे अपना एक फोल्डेबल स्मार्टफोन जो वह लाँच करने वाल है फोल्डेबल 5G स्मार्टफोन लाँच करेगा जहाँ पर एक प MWC में मुझे लगता है इतने सारे फोल्डेबल स्मार्टफोन आएगे कि मैं आपसे क्या पता एक सैमसंग का होंगा वावे का होगा क्या पता शाओमी भी अपना लिया जाए और बहुत सारी कंपनी से आ सकती है देखते हैं MWC 2019 क्या खास होगा इस बार वीडियो तो आपको ज़रू से इस पर मिल जाएगा तो यह पर एसुस की तरफ से बहुत ही अच्छी खाबर आ रही है और फैनल ही यहाँ पर एसुस ने अपने कुछ बीटा पावर यूजर प्रोग्राम को जो अनौन्स कर दिया ह और शुरुबाद यहाँ पर वो लोग करने वाला ही एसुस के Zenfone Max Pro M2 से जी हाँ अगर आपको यहाँ पर Android Pie का मज़ा उठाना है तो आप लोग उनकी official website पर जाना है और वहाँ से आप जो भी चाहे अपने phone में जो वो पाई का update ला सकते हैं लेकिन याद रखना है यह फिल दूसरी तरफ भी Flipkart पर Asus का कुछ OMG यानि कि OMG जो वो सेल जो शुरू होन वाला है 6th Fab से लेके 9th Fab तक वहाँ पर इसा बताया जारे कि जो Max Pro M1 है यह और भी जादा आपको सस्ते में मिलेगा पहले तो 9000 तक आपको मिल रहा था अभी साड़े 8000 उपर में मिल रहा है जी हाँ साड़े 8000 में 332 वाला Max Pro M1 मतलब जा जा कि भी नीचे कितना जाएगी मतलब स्टॉक बस खाली करना है तो कर रहा ही करना है लास्ट मतलब आइसा हो कि सबके घर में फ्री में देखे जाएगी ले लो ले लो स्टॉक में बढ़ा है ले लो चलते है चलते है एपल का जो iOS 13 है यह हम सभी लोगों को इस साल जो वो देखने को मिलने वाला है और अभी ऐसा बताया जारे कि जो iOS 13 आएगा इसकी जो minimum requirement होगी जो compatibility होगी वो ऐसे यहां पर बताया जारे कि 2016 के बाद से जो भी आइफोन आइपैड वगरा आयते है यह सिर्फ ओनी डिवाइस इसकंदरी हाँ पर जो आएगा मतलब उससे पहले जो भी आइफोन हुए थे या आइपैड लाँच हुए थे उन में इस बार iOS 13 का अपडेट नहीं मिलेगा मतलब iPhone इसमें सारे नए फीचर्स मिलने वाले है यह तो जब उनका इवेंट होगा इस उसके बजानकारी दे सकता हो तो अपर शाओमी के तरब से खावर आ रही है और शाओमी यहाँ पर अपने एक नए गेमिंग स्मार्टफोन के पर जो काम कर रहा है वैसे यहाँ पर शाओमी की जो ब्लैक शार्क की जो सीडी से उसमें तो आपको अल्रड़ी मिल ही रहे और स्मार्टफोन तो अल्रड़ी आ चुके अभी ब्लैक शार्क के अंदर ही 2019 वाला एक फोन आने वारा है और वीवो के पर यहाँ पर एक ऑफिशिल पोश्ट दुवारा जो वो कंफॉर्म कर दिये गया है शाओमी के कुछ सीओ ने ब्लैक शार्क की टीम ने मिलके कुछ पोश यहाँ पर रियल मी इंडिया के अंदर फोर्थ लार्जेस्ट स्मार्टफोन मेकर कंपनी जो बन चुकी है जो मेरे साथ से बहुत ही बड़ी बात है उन्होंने अपने डैडी ओपो को भी पीछे चोड़ दिया उनका जो मार्केट शेर वो लगबक से कुछ 8% के असपास है अभी अभी आई थी न मेरे कैसे 2018 में में से शुरू हुई थी और इतना ज्यादा मतलब एचीफमेंट्स तो मेरे साथ से बहुत इच्छी बात है वैसे रियल मी का जो यूवन है मुझे लगता है सैमसंग के M20 से आते ही कुछ असर पड़ा उस पे और वो यहाँ पर उसका जो 464 जो पहले साड़े 14 गा था वो अभी आपको साड़े 13,000 में मिलेगा कमाल हो गया मतलब मैं कंपरेशन किया लेकि वापस मुझे रिशूट करना पड़ा क्योंकि प्राइस गिर गेती न क्या करे करना पड़ता है तो अब यूटूब की तरफ से खाबर आ रही है और य चीज़ों को टैकल करने के लिए इन चीज़ों को रोकने के लिए जो जान पूछके होता है यूटूब क्या करेगा कि शायद से एक नया option देंगा जहां पर जो लोग डिसलाइक करते उनसे reason पूछेगा कि आपने इस वीडियो को डिसलाइक क्यों क्या तो उनको reason यहां पर सब्मिट करना पड़ेगा हाला कि कुछ चीज़ों के लिए यह चीज़ सही भी है कुछ चीज़ों के लिए गलत भी है क्योंकि कभी-कभी कुछ वीडियो ऐसे होते भी है जहां पर लोग डिसलाइक करते इस चीज़ को actually जो ओपन ही रखना चाहिए independently जिसकी मर्जिया वो कर लेगिन कुछ-कुछ होते भी जो जान पूछ के करते अब इस चीज़ को टैकल करने के लिए यूटूब कुछ फीचर्स धून रहा है कौन सा फीचर बेस्ट सूट होगा उसको यहाँ पर यूटूब आगे चलके लागू करेगा तो रिसले यहाँ पर एक नया malware जो वह दे लेता है और उसके बाद यह login कर लेता है और आपके बाद जो wallet से उसमें जो भी cryptocurrencies होती है जैसे कि यहाँ पर लिखा रहा है bit stamp, Coinbase वगएरा कुछ जो भी टार्गेट कर दिये कुकी माइनस करके एक malware को छोड़ दिये और वो कुछ इस तरी की सीन यहाँ पर करता है मतला आपक कि जो official website है जहाँ पर जो जारकन के जो government के जो employees है जो लोग क्राम करते है लगबख से उनके कुछ 1,66,000 के आसपा जो workers है उनके आधार data यहाँ पर जो online उनकी website पर leak हो गए leak मतलब यानि कि ऐसे है कि मैं आपसे क्या बताओ कि कोई भी जाकी देख सकता है उनके आधार काट के नंबर, job title, उनका phone number, email ID वगएरा वगएरा सब कुछ वहाँ पर लिष्ट हो चुका है ऐसे हैं पर बताया जारे कि 2014 से यहाँ पर यह ऐसे ही unprotected है और इस पर कुछ यहाँ पर नहीं किया जा रहा है और बहुत ही आसान है इन चारी लोगों का details वहाँ से निकलवाने के लिए आधार डेटा हमें पता है कितना जो number होता है वो कितना crucial होता है हम बहुत उसको चुपा के रखते हैं लेकिन नहीं government ही जब इतना लापरवाई कर रही है जहारकन की state government जो ऐसा कर रही है तो फिर मैं आपसे क्या बता 1,66,000 लोगों के विचारे के जो workers होते उनके data leak हो गए पता नहीं कितने की लोगों के पास चला गया होगा और उसका क्या बुरा फाइदा उठा रहो गए यह तो बस एक आम चीज़ हो गई आजकल इंडिया में क्या आपको हम बता है कि YouTube के अपर लगबख से हर दिन 100 million hours से भी ज़्यादा वीडियोस जो वो देखे जाते 100 million hours से ज़्यादा वीडियोस हर दिन YouTube पर देखे जाते ऑल ओवर दे वर्ल्ड तो आज की देखे निशें पर खता हुती हुए उमित करते हैं आपको आज की टेक निउस पसंद आगी है अगर आपको पसंद आए तो अब जरू से इस फीटियो को लाइक करीए मैंसे आप लोग लिए डेली टेक निउस आता रहूँगा आप लोग आपको यसे ही अप्ड